दोस्तों, आज का एनालिसिस शुरू करने से पहले मैंने कल क्या बोला था उसको जरा देखिए। दोस्तों, यूं तो आज बाजार में शानदार तेजी देखने को मिली है, लेकिन मैं फिर भी कहूंगा अगर आप कॉल ऑप्शन बायर हो या आपकी तेजी की पोजीशन है, इस लेवल पे थोड़ा सतर्क रहें। इसका ये मतलब नहीं है बहुत बड़ी कोई गिरावट आ जाएगी, लेकिन फिर भी चार ऐसे पॉइंट है जिसकी वजह से मैं ये बात कह रहा हूं। तो देखा दोस्तों, बाजार आज कुछ वैसा ही प्ले आउट होता हुआ दिखा, कहीं पे भी बड़े मूवमेंट नहीं आए, लेकिन जो होना था वो हो गया। अब बताओ कल क्या होगा। मैं आपको चार्ट का एनालिसिस, कैंडल समझाने, ऑप्शन चेन में ले जाने और स्ट्रेटजी बनाने से पहले आपको कुछ फंडामेंटल चीजें बताना चाहता हूं जिससे आपकी ट्रेडिंग काफी आसान हो जाएगी। सबसे पहले आप जानते हो बाजार में हमेशा कुछ ना कुछ ट्रिगर होते हैं जो बाजार को चलाते हैं। सवाल तो यह है कि इस समय कौन से ये ट्रिगर है, और मैंने आइडेंटिफाई किए हैं ऐसे चार ट्रिगर। कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है आरबीआई की मीटिंग, जिसका रिजल्ट आपको 8 फरवरी को आएगा। अपने कैलेंडर में नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है। दूसरा आपका अडानी, इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। तीसरा ग्लोबल संकेत और चौथा एफआईआई। आप कहोगे यार चार संकेत तुमने बता दिए, लेकिन चार बहुत ज्यादा है, मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, तुम एक बताओ कौन सा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो एफआईआई के संकेत है, उसके बाद ग्लोबल है, फिर आप कह सकते हो आरबीआई और अडानी है। यानी ग्लोबल संकेत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुके हैं डोमेस्टिक संकेतों से। सबसे पहले आरबीआई की मीटिंग 25 बेसिस पॉइंट पड़ने वाला है, सबको पता है, इसलिए कोई सरप्राइज आने की उम्मीद नहीं है। अडानी, अडानी के नतीजे आने वाले हैं, आपको पता नहीं होगा, लेकिन अगर आपने देखे अडानी के शेयर्स, आज अंबुजा, एसीसी, अडानी पोर्ट्स शानदार तेजी देखने को मिली है। कल इनके नतीजे हैं, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट खबरें हैं ये सब। उसके अलावा आपके ग्लोबल संकेत निगेटिव हैं। अगर आपका सवाल है क्यों, तो इसको हम 9 बजे की लाइव स्ट्रीम में कवर करेंगे, क्योंकि फिर आपको मुझे कई सारे चार्ट दिखाने पड़ेंगे और लंबा समय हो जाएगा। इसके अलावा एफआईआई क्या कर रहे हैं, एफआईआई ही ट्रिकी मामला है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। यूं तो आप डेटा देखोगे तो कह दोगे कि एफआईआई तो निगेटिव है और बहुत पहले से निगेटिव है, लेकिन दोस्तों एफआईआई अपनी निगेटिवनेस को कम कर रहे हैं। ट्रेंड निगेटिव है, लेकिन कहीं ना कहीं ये अपनी शॉर्ट कवरिंग कर रहे हैं। सिंपल शब्दों में बोलूं तो ये गाड़ी रिवर्स गियर में चला रहे थे, अब ये कोशिश कर रहे हैं न्यूट्रल में आने की। वर्ड ध्यान दीजिएगा, कोशिश कर रहे हैं, अभी आए नहीं है। मेरे पास ये 3 फरवरी तक का डेटा है, 6 का डेटा अभी आ जाएगा। जब तक लाइव स्ट्रीम करूंगा ये डेटा हमारे पास होगा, क्लैरिटी आ जाएगी। लेकिन आपको नोट करना है क्या यहाँ पे बाइंग आ रही है और क्या यहाँ पे बाइंग आ रही है। ये जो फ्यूचर्स की बाइंग है वो आपको सीधे-सीधे बता रही है कि एफआईआई अपनी शॉर्ट पोजीशन को कम करने का प्रयास कर रहे हैं और ओपन इंटरेस्ट के डेटा से निकल के आ रहा है। अगर आप फंडामेंटल ये चार चीजें समझ चुके हो तो अब चार्ट को समझ के ऑप्शन चेन में जाने के बाद स्ट्रेटजी बनाने में बहुत ज्यादा आसानी होगी और एक्यूरेसी बढ़ेगी। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर निफ्टी का चार्ट खुला हुआ है। आज की कैंडल को देखोगे तो एक हैंगिंग मैन टाइप की कैंडल दिख रही है, डेफिनेटली एक्यूरेट नहीं है, इसकी जो विक है वो छोटी है, बट it doesn't matter. उसके अलावा अगर आप दो दिन की कैंडल देखोगे तो बेयरिश हरामी है, बट स्टिल एज कंसोलिडेटेड बाजार है तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, कैंडल पे ज्यादा नजर मत डालिए। उसके अलावा आप देख सकते हो बॉक्स में ट्रेडिंग हो रही है, किसी भी ऊपर ना नीचे की रेंज को तोड़ने के लिए तैयार है। इसने आज की कैंडल पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कहां पे रेजिस्टेंस लिया है, वो है सत्रह आठ सौ पचास पे, और इसने सपोर्ट लिया है सत्रह सात सौ पर। इंडिकेटर्स क्या कह रहे हैं, मैकडी इंडिकेटर में कुछ पॉजिटिव कन्वर्जेंस देखने को मिल रहा है, जो कि कह रहा है मोमेंटम थोड़ा पॉजिटिव हो रहा है। इसका यह मतलब नहीं है कि निफ्टी अभी निगेटिव डाउन ट्रेंड में नहीं है, डाउन ट्रेंड में है, लेकिन उस डाउन ट्रेंड की मोमेंटम कमजोर पड़ चुकी है। इससे मतलब क्या है, नए लो बनाने के जो चांसेस है वो कम हो चुके हैं, बहुत ही सिंपल भाषा में। उसके अलावा अगर आप निफ्टी की ऑप्शन चेन में भी आ ही जाते हैं और वहां पे मैं आपको कुछ लेवल्स बताता हूं। आज ऑप्शन चेन में हुआ क्या, डेफिनेटली आज शॉर्ट की पोजीशन बनी है। सबसे पहले आपको सपोर्ट के लेवल बता दूं कैसे देखना होता है। स्ट्राइक की गली में आना, अगर आप सपोर्ट के लेवल देखना चाहते हो तो इस गली से, स्ट्राइक की गली से राइट मुड़ जाना। अगर आप रेजिस्टेंस देखना चाहते हो तो स्ट्राइक की गली से लेफ्ट मुड़ जाना। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, एकदम हमें यहाँ पे मैप है ये हमारा निफ्टी का। अगर हम सपोर्ट लेवल की बात कर रहे हैं तो यूं तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट आज निकल के आता है सत्रह छह सौ का, और वो पहले से भी आप जानती हो, चार्ट भी आपसे कह रहा है वहां पे 58 लाख कॉन्ट्रैक्ट बैठे हुए हैं। सत्रह सात सौ पे भी तिरपन लाख कॉन्ट्रैक्ट है और आज आप देख सकते हो कि इसको सपोर्ट दिया है। सत्रह आठ सौ पर 29 लाख कॉन्ट्रैक्ट फंसे हुए हैं क्योंकि वहां से आप नीचे ट्रेड कर रहे हो। अगर मंदी की बात करो तो सत्रह आठ सौ पे आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं, 56 लाख कॉन्ट्रैक्ट है और 33 लाख आज ही जुड़े हैं। अठारह हजार पे बानवे लाख कॉन्ट्रैक्ट है, माउंट एवरेस्ट है, निकालना थोड़ा क्या काफी ज्यादा मुश्किल होगा। ये जैसे ही आप समझ सकते हो, फंडामेंटल जोड़ देते हो, अपनी टेक्निकल जोड़ देते हो, तो अब आपके लिए स्ट्रेटेजी बनाना आसान होगा। निफ्टी की पुट कॉल रेशियो नीचे आ चुकी है। कल जो मैंने आपसे बात कही थी ऊपर सावधान रहने को, उसमें एक चार फैक्टर दिए थे। एक फैक्टर ये था कि पुट कॉल रेशियो भैया सीरीज के स्टार्ट में 1.2 है जो कि ज्यादा है, अब ये 0.98 आ चुकी है तो बिल्कुल नॉर्मल है। उसके अलावा एडवांस डिक्लाइन भी अच्छा था, एक के ऊपर था, कोई टेंशन की नहीं बात है। और इंडिया विक्स काफी ज्यादा गिर चुकी है, जो आपको बता रही है कि ज्यादा बड़ी गिरावट अब यहां से नहीं आने वाली है। और आपको मार्केट की थीम अभी क्लियर कर दूं, बाय ऑन डिप्स हो चुका है बाजार, कौन से लेवल से बाय करना है बैंक निफ्टी के एनालिसिस करने के बाद दोनों को एक साथ स्ट्रेटजी में मैं क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे अगर आप बैंक निफ्टी की चर्चा करते हो, आपको देखने मिलेगा कि आज एक डोजी टाइप की कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। उसके अलावा आज बैंक निफ्टी में बेहद ही कम ट्रेडिंग वॉल्यूम थे, इसीलिए कैंडल का ज्यादा भरोसा नहीं करने का। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कौन सा जोन निकल के आ रहा है, आज निकल के आ रहा है 41,700 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन और सपोर्ट लिया है 41,200 पे। सपोर्ट वाला पॉइंट भूल जाओ, रेजिस्टेंस वाला लेवल याद रखना। और क्यों याद रखना है, बस इसको क्लिक करूंगा आप समझ जाओगे। रेजिस्टेंस इसने ली है अपने 100 डे मूविंग एवरेज पे। ये कहां पे लाई करती है? 41,650 के स्तर पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। बैंक निफ्टी में भी चर्चा की थी, जब तक आपका ये लेवल क्रॉस नहीं हो जाता आपको बैंक निफ्टी में नई तेजी नहीं करनी है। मैकडी में कन्वर्जेंस देखने को मिल रहा है, आरएसआई 44 पे है। सारी चीजें आपको कह रही है कि गिरावट की रफ्तार थम चुकी है, नीचे आने पे आप खरीदारी का सोच सकते हो। इसके अलावा अगर बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में जाए तो आप मुझे कहोगे कहां ले आए, डेटा ही नहीं है। और सच में डेटा नहीं है यार, मंदी के सिर्फ डेटा आपको मिल रहे हैं। 41,500 नोट करो, 41,500 ये लेवल, और हम हैं 41,300 पे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है, आपको इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए ही चाहिए। अगर आप तेजी की बात कर रहे हो बैंक निफ्टी में, नई तेजी इसके ऊपर ही बनेगी। यहां पे आपके लगभग 26 लाख कॉन्ट्रैक्ट से ज्यादा है और आज 14 लाख जुड़े हैं सबसे ज्यादा। तेजी की बात करोगे तो कॉन्ट्रैक्ट इतने कम है कि मैं बात करना ही नहीं चाहूंगा इस बारे में। पुट कॉल रेशियो थोड़ा सा नीचे आ चुका है, 0.9 पे है, कल के सत्र में ये 1 पे था, तो हल्का सा करेक्शन हुआ है। अब मैं आपको बिल्कुल सिंपल शब्दों में स्ट्रेटेजी बता देता हूं। निफ्टी में आपको करना क्या है, थीम तो पता ही है, नीचे आने पे खरीदारी करनी है। कौन से स्तर पर? अगर आप इंट्राडे में खरीदारी की बात कर रहे हो तो 17,500 का परफेक्ट लेवल है, 17,500 का परफेक्ट लेवल। कहां पे स्टॉप लॉस बनेगी? 17,600 पर, ठीक है। अगर आप मल्टीपल लॉट खरीदते हो, एक से ज्यादा लॉट खरीदते हो, आप 17,600 से भी खरीदारी शुरू कर सकते हो और 17,500 तक आप उसमें ऐड कर सकते हो। एक लॉट लेते हो तो 17,500 का वेट करना। आपकी स्टॉप लॉस कहाँ होगी? क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस आएगी आपकी 17,600 की। तो नोटिस करो, आप 17,500 पे भी खरीदोगे, स्टॉप लॉस 100 पॉइंट ऊपर आएगी 17,600 की। 17,600 के नीचे क्लोजिंग नहीं चाहिए निफ्टी में, और ये बहुत ही बेहतरीन एंट्री का पॉइंट है। इंट्राडे में आप स्टॉप लॉस 17,300 तक लग सकते हो। यस, थोड़ा नीचे है, पर आपको वॉलेटिलिटी और बिना मतलब के आपकी स्टॉप लॉस हिट होने से बचाएगा। और 17,300 आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। मतलब 17,300 एक तरह से मैं कहना नहीं चाहूंगा, but it is one of the most important support. एक बार यहां पे आने पे तो खरीदारी करनी है, लेकिन I don't know कि 17,300 आएगा, इसलिए 17,600 17,500 की बाइंग रेंज है आपकी। अगर निफ्टी किसी भी कारणवश 17,950 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो इसमें नई तेजी होगी और वहां से भी एडिशन कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है एक बार नीचे आने पे आपको जरूर मौका मिलेगा।
उसके बाद बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी की चर्चा तो आप सुन ही चुके हो। मुझे सत्रह छह सौ पचास की ऊपर क्लोजिंग चाहिए ही चाहिए। जब इसके ऊपर क्लोजिंग दे देगा तो नई तेजी के लिए तैयार होगा, फिर हम बैंक निफ्टी में नई पोजीशन के बारे में सोचेंगे। अभी अगर आपको बनानी है तो निफ्टी में जो लेवल दिया है बस वहीं पे आने पे आपको पोजीशन बनानी है। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई भी पॉइंट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी सवाल आप मुझसे डायरेक्टली पूछना चाहते हो तो आप जानते हो शाम के नौ बजे हम लोग जुड़ते हैं लाइव मार्केट डिस्कशन के लिए। अगर आपका कोई भी सवाल है हम वहां पे ले लेंगे। मेरे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। Thank you so much for always being there.